नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। दोस्तों, साबूदाना का नाम सुनते ही आंखों के सामने सफ़ेद रंग के बीज या मोती जैसे खाद्य पदार्थ की तस्वीर उभर कर आना एक आम बात है। हिंदू धर्म में अक्सर व्रत और उपवास में सामान्य भोजन को त्याग कर दिया जाता है और दिन भर ऊर्जावान महसूस करने के लिए साबूदाना का सेवन किया जाता है। साबूदाना सफ़ेद मोतियों जैसा खाने योग्य पदार्थ होता है। इसे शक्करकंद जैसे दिखाई देने वाले और मिट्टी के अंदर उगने वाले कसावा की जड़ से निकले स्टार से बनाया जाता है। आजकल के समय में हमारा खान पान और रहन सहन का तरीका बहुत ही तेज़ी से बदल चुका है। इस बदलाव का लोगों पर ऐसा असर पड़ा है कि आज हर इंसान किसी न किसी बीमारी की चपेट में आ चुका है। इसका मुख्य कारण है शरीर में सही तरीके से विटामिन और प्रोटीन की पूर्ति ना होना। अगर आपके शरीर में विटामिन और प्रोटीन की कमी रहती है तो इनकी कमी दूर करने के लिए आप साबूदाना का सेवन कर सकते हैं। साबूदाना में भरपूर मात्रा में protein, vitamin, potassium, iron, calcium, magnesium, mineral और फास्फोरस पाया जाता है। रोजाना साबूदाना खाने से शरीर में शारीरिक नकारात्मक इफेक्ट कम होते हैं, जिससे कि दुबलापन दूर करने में हमें मदद मिलती है। साबूदाना में भरपूर मात्रा में फास्फोरस होता है, जो आपकी कमज़ोर हड्डियों से छुटकारा दिला सकता है। लेकिन अगर आप मेरे बताए अनुसार साबूदाना का सेवन करते हैं तो आपका शरीर वज्र के समान मजबूत और फौलाद बन सकता है। बस आपको साबूदाना खाने का सही तरीका पता होना जरूरी है। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि साबूदाना खाने के इतने ज़बरदस्त, इतने बेहतरीन फायदे हैं कि आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा कि साबूदाना खाने के इतने बेमिसाल फायदे भी हो सकते हैं क्या। चाहे आपकी बॉडी में कैसी भी कमजोरी हो, किसी भी तरह की कमजोरी हो, शरीर की शारीरिक कमजोरी दूर करके आपके शरीर को फौलाद बना देगा। अगर आपके शरीर में खून की कमी रहती है तो साबूदाना उसे भी दूर करके हमेशा हमेशा के लिए खून की कमी शरीर में नहीं होने देगा। उसी के साथ ही आपके हाथों में, पैरों में, जोड़ों में, कमर में अगर दर्द की समस्या रहती है तो यह उसे भी हमेशा हमेशा के लिए जड़ से समाप्त कर सकता है। अगर आपके शरीर में कैल्शियम की कमी रहती है तो यह कैल्शियम की कमी को भी दूर करने का काम करता है। तो आइए दोस्तों जानते हैं बिना टाइम वेस्ट किए साबूदाना खाने से हमारे शरीर में होने वाले फायदों के बारे में। बस आपको साबूदाना खाने की सही मात्रा का पता होना बेहद ज़रूरी है। अगर आप साबूदाना खाने का सही तरीका और साबूदाना से होने वाले फ़ायदों के बारे में सही सही जानकारी जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। अगर दोस्तों आपको ये जानकारी ज़रा सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। लाइक करने से मुझे पैसा वैसा नहीं मिलता, बल्कि मेरा मोटिवेशन अप होता है और मैं आपके लिए नई नई जानकारियाँ लेकर आता रहता हूँ। ऐसे ही और स्वास्थ्यवर्धक वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में लगी बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। तो सबसे पहले जानते हैं साबूदाना खाने से हमारे शरीर में कौन-कौन से बड़े फायदे होते हैं। अगर आपकी बॉडी में ताकत की कमी रहती है और आप वजन बढ़ाना चाहते हैं तो साबूदाना का सेवन आपकी समस्या को दूर कर सकता है। साबूदाना के सेवन से वजन को बढ़ाया जा सकता है। साबूदाना में अच्छी मात्रा में कैलोरी और कार्बोहाइड्रेट होता है। कैलोरी और कार्बोहाइड्रेट दोनों का सेवन करने से वजन बढ़ जाता है, क्योंकि ये दोनों ही शरीर में ऊर्जा को अवशोषित करने का काम करते हैं और फैट को बढ़ा देते हैं। व्यायाम के दौरान हमारा शरीर अतिरिक्त ऊर्जा के रूप में ग्लाइकोजन का उपयोग करता है। ऐसा होने पर हमारे शरीर में गर्मी बढ़ने लगती है और हम कमज़ोर हो जाते हैं। ऐसे में साबूदाना का सेवन हमारे लिए उपयोगी या फायदेमंद साबित हो सकता है। इसमें पाया जाने वाला कार्बोहाइड्रेट शरीर के मेटाबॉलिज्म स्तर को संतुलित कर देता है और ग्लूकोज के रूप में ऊर्जा प्रदान करता है, जिससे ग्लाइकोजन की कम खपत होती है। ऐसा होने पर हमारे शरीर की गर्मी को कम करने में हमें मदद मिलती है। अगर आपकी हड्डियां कमज़ोर रहती हैं तो साबूदाना आपकी हड्डियों को मजबूत करने में फायदेमंद साबित हो सकता है। साबूदाना में कैल्शियम, आयरन और मैग्नीशियम की अच्छी उपयोगिता होती है। जहां एक तरफ कैल्शियम आपकी हड्डियों के विकास के साथ ही उन्हें मजबूती प्रदान करता है, वहीं आयरन ओस्टियोपोरोसिस जैसी हड्डियों के विकार को दूर कर सकता है और साथ ही मैग्नीशियम हड्डियों को टूटने से बचाने और कई समस्याओं से लड़ने के लिए शक्ति प्रदान करता है। अगर आप काम के दौरान जल्दी थक जाते हैं और आपको शरीर में ऊर्जा की कमी महसूस होती है तो आपको साबूदाना के सेवन की ज़रूरत है। साबूदाना न सिर्फ आपको ऊर्जा प्रदान करता है, बल्कि ये आपको ज़्यादा देर तक काम करने के लिए ताकत भी देता है। इसमें ऊर्जा, कैलोरी और प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है। जहां कैलोरी अपने आप टूटकर ऊर्जा में बदल जाती है, वहीं प्रोटीन मसल्स को मजबूती प्रदान करता है और थकान होने से रोकता है। ऐसा होने पर आप बिना थके ज़्यादा देर तक काम कर सकते हैं। इसके अलावा साबूदाना में पाए जाने वाला कार्बोहाइड्रेट भी दैनिक ऊर्जा का अच्छा स्रोत होता है। इसकी वजह से आपके शरीर को ज़्यादा देर तक काम करने में मदद मिलती है। उच्च रक्तचाप की समस्या को दूर करने में साबूदाना लाभदायक साबित होता है। इसमें पाया जाने वाला फाइबर, पोटेशियम और फास्फोरस आपके बढ़ते हुए रक्तचाप को कंट्रोल करने में आपकी मदद कर सकता है। जहां फाइबर प्लाज्मा कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करके उच्च रक्तचाप को नियंत्रित करता है, वहीं फास्फोरस निम्न रक्तचाप का कारण होता है, लेकिन उच्च रक्तचाप की स्थिति में इसे लेना लाभदायक साबित होता है। इसके अलावा साबूदाना में मौजूद पोटेशियम हृदय रोगों की समस्या के साथ-साथ उच्च रक्तचाप की समस्या को भी दूर करने में उपयोगी साबित हो सकता है।
अगर आपकी बॉडी में हमेशा थकान, कमजोरी और सीने में दर्द महसूस होता है तो यह एनीमिया का लक्षण हो सकता है। शरीर में मौजूद लाल रक्त कोशिकाओं की कमी और कमजोरी के साथ ही आयरन की कमी के कारण आपको एनीमिया हो सकता है। इस समस्या को दूर करने के लिए साबूदाना आपके लिए एक बेहतर विकल्प साबित हो सकता है। साबूदाना में आयरन की भरपूर मात्रा होती है। आयरन फेफड़ों से ऑक्सीजन को पूरे शरीर तक पहुंचाने का काम करता है। ऐसा होने पर एनीमिया और इससे होने वाली परेशानियों को कुछ ही समय में दूर किया जा सकता है। साबूदाना सिर्फ शारीरिक स्वास्थ्य ही नहीं बल्कि मस्तिष्क के लिए भी उपयोगी होता है। साबूदाना में मस्तिष्क की कई समस्याओं को दूर करने के गुण होते हैं। इसमें फोलेट की मात्रा पाई जाती है। फोलेट सभी उम्र के लोगों के स्वस्थ दिमाग के लिए उपयोगी या फायदेमंद साबित हो सकता है। यह मस्तिष्क के विकार के साथ ही कई बीमारियों को दूर करने में आपकी मदद कर सकता है। साबूदाना मस्तिष्क के विकास में योगदान देता है। यह मस्तिष्क को मजबूत करने का काम भी करता है। बेहतर रक्त संचार के लिए साबूदाना का सेवन आपके लिए कारगर साबित हो सकता है। इसमें पाया जाने वाला फोलेट आपकी रक्त संचार प्रणाली को सुदृढ़ बनाने में सक्षम होता है। इसमें पाया जाने वाला फोलिक एसिड रक्त कोशिकाओं को आराम देने के साथ ही धमनियों में हो रहे रक्त प्रवाह को बेहतर बनाने में आपकी मदद कर सकता है और हृदय संबंधित कई जोखिमों को दूर कर सकता है। उसके साथ ही अगर आपके शरीर में शारीरिक कमजोरी महसूस होती है, यौन दुर्बलता महसूस होती है, तो साबूदाना खाने का सही तरीका उसे भी हमेशा हमेशा के लिए दूर कर सकता है। चाहे स्त्री हो या पुरुष, दोनों ही साबूदाना का समान मात्रा में सेवन कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों जानते हैं आपको इसका किस प्रकार सेवन करना है और कितनी मात्रा में करना होगा। आयुर्वेदिक गुणों से भरपूर साबूदाना का सेवन करने से समय से पहले आने वाली कमजोरी को रोका जा सकता है। रोजाना साबूदाना खाने से कम उम्र में बालों का झड़ना और बालों का सफ़ेद होना भी रोका जा सकता है। रोजाना सुबह एक कटोरी साबूदाना एक कटोरी पानी में भिगोकर एक घंटे के लिए अच्छी तरह रख दें। अच्छी तरह भीग जाने के बाद आप साबूदाना की खीर बनाकर खाली पेट इसका सेवन करें, लेकिन आपको खीर बनाने के दौरान चीनी का नहीं बल्कि मिश्री का उपयोग करना होगा। मिश्री चीनी से कई ज़्यादा गुना ताकतवर मानी जाती है। आपको ऐसा लगातार एक महीने तक करना होगा। अगर आपने लगातार एक महीने तक इस तरीके को अपना लिया तो आपकी बॉडी में आपको बहुत ही ज़बरदस्त बेनिफिट देखने को मिलेंगे। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी अच्छी लगी है। आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।